नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम देख रहे हैं class 10 maths में जो चैप्टर नंबर 3 चल रहा है आपका pair of linear equation in two variable में, उसी के अकॉर्डिंग आज हम कर रहे हैं एक्सरसाइज 3.6। तो देखिए एक्सरसाइज 3.6 में आपको याद होगा कि पिछले वीडियो में आपको मैंने ये बताया था, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के 4 पार्ट बताए थे, first part, second, third and fourth part. ठीक है, आज तो आज हम करेंगे फिफ्थ पार्ट से, क्लियर है। फिफ्थ पार्ट से आज हम आगे करेंगे, फोर्थ पार्ट तक मैं आपको बता चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वो आप वीडियो आप ज़रूर देख लें, क्योंकि तभी आपका जो कॉन्सेप्ट है वो और भी ज़्यादा क्लियर होगा। ठीक है, तो लिखा हुआ था क्या कि solve the following pair of equation. ठीक है, कि जो नीचे इक्वेशन दे रखी है इनको क्या करना था, हमको solve करना था। ठीक है, कि solve the pair of equation by reducing them to a pair of linear equation. इनको solve करना था। solve करने का मतलब इनमें जो वेरिएबल है एक्स वाई उसका वैल्यू निकालना था। अब क्या करके, रिड्यूसिंग देम, इनको रिड्यूस करना था, यानी कि चेंज करना था। किस में चेंज करना था, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन में। क्यों? क्योंकि ये प्रॉपर लीनियर इक्वेशन नहीं है। भाई प्रॉपर लीनियर इक्वेशन आपकी कैसी होती है, प्रॉपर लीनियर इक्वेशन आपकी ऐसी होती है, मतलब ये होती है इस टाइप की, a x plus b y plus c equal to zero, इस तरह की। एक अगर दो है तो a one b one c one, एक और होगी तो a two x b two y और c two equal to zero, ऐसे होनी चाहिए। ठीक है, मतलब एक्स वाई ऊपर होना चाहिए ना कि नीचे। यहाँ देखिए सब जगह नीचे हो रखा है एक्स वाई, फिर कहीं पे रूट बन गया, कहीं पे तो एक्स माइनस वन आ गया, मतलब सब बिल्कुल कंफ्यूजन क्रिएट कर रखा है। ठीक है, तो पहले इनको प्रॉपर ऐसी फॉर्म में लाना है। मान लीजिए ए वन की जगह two x plus three y plus five ऐसी एक इक्वेशन है, दूसरी मान लो x plus five y plus nine equal to zero, इस तरह से, मतलब प्रॉपर ऐसी होनी चाहिए थी इक्वेशन। ठीक है, अब जबकि वहाँ इक्वेशन जो एक्स वाई है वो कहाँ आ रखा है, नीचे आ रखा है, ठीक है, अपॉन में, तो ये थोड़ा प्रॉब्लम है, तो इनको पहले सेट करना पड़ेगा। तो चार क्वेश्चन तक मैं आपको बता रहा हूँ, आज मैं करा रहा हूँ फिफ्थ वाला पार्ट। ठीक है, तो फिफ्थ वाला थोड़ा और टफ हो गया, यानी कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं लेवल थोड़ा हाई होता रहता है। तो ऐसा जनरली होता है क्वेश्चनों में, जैसे आप गेम खेलते हो वीडियो गेम, तो देखते होंगे शुरुआत में सरल सरल रहता है, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ते हो थोड़ा टारगेट टफ होने लगता है। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम उसको कर लेंगे। ठीक है, तो देखिए फिफ्थ पार्ट मैंने ले लिया आपके लिए। फिफ्थ पार्ट समझिए seven x minus two y upon x y equal to five है, और दूसरी इक्वेशन ये, ठीक है, दो इक्वेशन है, उसने बुक में एक एक के नीचे एक लिखा हुआ है, ऐसा लिखा हुआ है। ठीक है, बुक में आपको ऐसा मिल जाएगा। ठीक है, फिफ्थ एक इक्वेशन ये, एक इक्वेशन ये, मैंने ऐसे अगल बगल लिख दिया। अब सबसे पहले आपको प्रॉपर सही करना है, तो देखिए ये प्रॉपर नहीं है, एक्स वाई ऊपर तो है लेकिन नीचे भी है, नीचे से हटाना है। ठीक है, तो मैंने इस एक्स वाई को दोनों के अलग अलग कर दिया, यानी कि ये जो है एक्स वाई को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, इसका भी और इसका भी। भाई ये जो एक्स वाई है ना, इसका इन दोनों पे हक है। ठीक है, यानी कि ये इन दोनों के अपॉन में चला जाएगा। क्लियर है, अगर आप एलसीएम लेंगे तो यही बन जाएगा भाई, एक्स वाई क्या है, एलसीएम सेम है, ऊपर seven x minus two y. Clear है, तो ऐसा आप लिख सकते हैं, कोई गड़बड़ नहीं किया आपने। ठीक है, आई बात समझ में। यहाँ भी आप इधर से भी वही किए हैं, इधर दोनों को साथ साथ लेके चलते हैं, eight x upon सॉरी एक्स वाई है, ठीक है, कितना है X Y and plus seven Y upon X Y, ठीक है, इक्वल टू कितना आपका फिफ्टीन है, ठीक है, डन है बात। तो देखिए यहाँ एक्स एक्स कैंसिल हो गया, कितना बचा सेवन अपॉन वाई माइनस यहाँ वाई से वाई कैंसिल क्या बचा two upon X equal to five, ठीक है, यहाँ एक्स एक्स कैंसिल क्या बचा एट अपॉन वाई प्लस यहाँ वाई से वाई कैंसिल क्या बचा seven upon X equal to क्या बचा, इक्वल टू जो चल रहा है फिफ्टीन, ठीक है। तो हमने यानी कि जो ये इक्वेशन थी वो प्रॉपर ऐसे बना दी। अब ये लगभग क्वेश्चन नंबर किसकी तरह हो गया, देखिए ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट वाले क्वेश्चन की तरह हो गया, जैसे कि हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट किया था ये वाला, ठीक है, इसकी तरह हो गया, ठीक है, ये लगभग आई बात समझ में। तो देखिए अब बड़ा आसान था, आपको बताया था यहाँ से हम क्या करते हैं, उसके बाद आपको हमने बढ़िया तरीके से बताया था कि इसके बाद आप कुछ लेट करेंगे ताकि ये लीनियर पेयर बन जाए। कि लेट करेंगे कि वन अपॉन एक्स को क्या मानते थे हम लोग, ए मानते थे, एंड वन अपॉन वाई को क्या मानते थे हम लोग, वन अपॉन वाई को क्या मानेंगे, बी मानेंगे, ठीक है, एक्स वाले को ए और वाई वाले को बी। अपॉन में क्यों है, देखिए मैंने बताया था कि इन दोनों में जो x का मतलब जो बिहेवियर यहाँ होगा वही यहाँ होगा, मतलब x नीचे है तो यहाँ भी नीचे है, ये x है तो ये भी x है, अगर ये एक्स स्क्वायर होता तो ये भी एक्स स्क्वायर होता, ये अगर x माइनस वन होता तो ये भी x माइनस वन होता। आपको पिछले क्वेश्चन देख के बता रहा हूँ मैं। देखिए अगर रूट एक्स यहाँ है तो यहाँ भी रूट एक्स था, रूट वाई यहाँ है तो यहाँ भी रूट वाई था, एक्स यहाँ अपॉन में था तो यहाँ भी अपॉन में था, यहाँ वाई ऊपर था तो यहाँ भी ऊपर था, यहाँ एक्स माइनस वन है तो यहाँ भी एक्स माइनस वन है, यहाँ वाई माइनस टू है यहाँ भी वाई माइनस टू। मतलब ऐसा नहीं होगा कि यहाँ एक्स माइनस वन है यहाँ एक्स माइनस थ्री हो जाए, यहाँ वाई माइनस टू है यहाँ वाई माइनस सिक्स हो जाए, ऐसा नहीं होगा कि यहाँ रूट एक्स है यहाँ एक्स हो जाए, ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पर तो सर एक्स है यहाँ पे रूट एक्स हो गया, ऐसा हो ही नहीं सकता। यहाँ पे सर एक्स नीचे है यहाँ ऊपर हो गया यानी कि थ्री एक्स हो गया, गलत, ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि वो तो फिर और भी दिक्कत हो जाएगी बनाने में, ठीक है। तो ये बातें आपको क्लियर होनी चाहिए, मैं आपको पिछले चार क्वेश्चन में ये चीज़ें समझा चुका हूँ करेक्ट करके, ठीक है। तो देखिए वन अपॉन एक्स, तो पहले तो देखिए सेवन वाई को क्या लिख सकते हैं हम, भाई सेवन वाई को आपको पता था कि seven into one upon Y लिख सकते हैं हम, भाई सेवन के इंटू वन से होगी तो क्या आएगा भाई, सेवन वन जा सेवन ही तो आएगा। अब ऐसा लिखने से क्या होगा कि वन अपॉन वाई की जगह मैं क्या रख दूंगा, बी रख दूंगा, तो ये हो गया पहला सेवन बी। ऐसी यहाँ पे टू अपॉन एक्स है, तो टू अपॉन एक्स को क्या लिखा जा सकता है, आपको पहले ही बता रखा, टू साइड में कर दो, वन अपॉन एक्स कर दो, भाई टू वन जा टू ही होता है, तो वन अपॉन एक्स जगह क्या प्लेस कर दूंगा मैं, ए, तो ये हो जाएगा टू ए, ठीक है। तो ये हो जाएगा तुम्हारा कितना, पहले हो जाएगा सेवन बी माइनस ये हो जाएगा टू और वन अपॉन एक्स जगह ए, ठीक है, इक्वल टू कितना फाइव। अब आप सोच रहे होंगे सर ये तो थोड़ा उल्टा नहीं बन रहा क्या, बी पहले आ गया ए आ, बाद में आ रहा, जबकि अब पिछली क्वेश्चन तो प्रॉपर क्या थी, ए पहले था और बी वाला पीछे था, ठीक है। आप देखें पिछले चार क्वेश्चन में आपको थोड़ा बताया था, देखिए ये थी, जैसे कि ये थी, थर्ड में ए पहले था, बी पीछे, बी मतलब वहाँ पे वाई था, ठीक है। आई बात समझ में। और भी देखिए इक्वेशन मैंने जो आपको पिछला करा रखा है, देखिए ए पहले था और बी बाद में था, तो उससे क्या फर्क पड़ने वाला, कुछ भी नहीं पड़ेगा फर्क, उससे कुछ भी नहीं पड़ेगा, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप चाहें तो आगे पीछे कर लें, मतलब आगे पीछे कैसे करेंगे, टू ए आगे, टू ए आगे होगा, देखिए ये ना seven B minus two A है, इक्वल टू कितना है, देखिए फाइव है, इक्वल टू फाइव। आप चाहते हैं सर मुझे टू ए आगे लिखना, ए वाला आगे चाहिए तो कर दो भाई टू ए आगे, सेवन बी पीछे करना कर दो, इक्वल टू फाइव। लेकिन स्टूडेंट क्या करते हैं कि जब वो टू ए आगे करते हैं तो ऐसा लिखते हैं और सेवन बी को पीछे लिखते हैं, ऐसे कर देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। बोलो क्यों? क्योंकि देखिए टू ए का साइन क्या था, माइनस का था, और सेवन बी का साइन क्या था, प्लस का था। आपने क्या कर दिया, टू ए का माइनस का प्लस कर दिया और ये प्लस वाला माइनस कर दिया। भाई क्यों किया ऐसे? हमने क्या माइनस कॉमन लिया इनमें? नहीं लिया। क्या हमने इसको ट्रांसफॉर्मेशन किया, मतलब दूसरी साइड ले गए? नहीं, तो ये तो अपने ही एरिया में है, तो अपने एरिया में रखने से साइन चेंज नहीं होता। मतलब आप लिखेंगे तो ऐसा कर सकते हैं, माइनस का टू ए आगे और प्लस का सेवन बी पीछे। तो ये है प्रॉपर लिखने का तरीका, अगर आप करना चाहें तो, नहीं तो ऐसा भी ठीक है, कोई दिक्कत ऐसा नहीं लिखोगे ये गलत हो जाएगा, ध्यान रखना, ये सही है, ठीक है। अभी भाई अपने एरिया में ना, तो अपने एरिया में अभी कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक है। जब दूसरा के एरिया में जाता है तब साइन चेंज हो जाता है, ठीक है, आई बात समझ में। तो अभी तो अपने एरिया में, तो आप ऐसा नहीं लिखें, गलत होता है, ऐसा लिख लें minus two A plus seven B. तो अगर मैं ऐसा भी छोड़ दूं, मैंने कहा तो मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको भी हम कर लेंगे, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये मान लो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। एंड अभी आपने दूसरे में भी तो करना, देखिए एट वाई को क्या हो जाएगा, एट अपॉन वाई का एट बी हो जाएगा, पता ना कैसे भाई, एट अपॉन वाई को क्या लिखेंगे हम, एट अपॉन वाई को लिखेंगे हम लोग क्या, eight into one upon y, और वन अपॉन वाई की जगह क्या रखना है, बी रखना, तो एट बी, ठीक है। ऐसी एक्स वाला भी हो जाएगा, देखिए सेवन ए हो जाएगा, वो कितना हो जाएगा सेवन ए इक्वल टू कितना हो गया फिफ्टीन जो चल रहा है, ठीक है, इक्वेशन नंबर सेकंड। अब इसको मैंने कहा आप किसी भी मेथड से solve कर लीजिए, आप पे डिपेंड है, ठीक है। आप इसको ग्राफिकल से करेंगे तो थोड़ा लंबा हो जाएगा, उसमें क्यों फंसना बेवजह, ठीक है। कोई मेथड नहीं बोला है तो हमारी मर्जी भाई, हम किसी भी मेथड से कर लें, ठीक है। हम करें तो एलिमिनेशन से कर लें, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कर लें, सब्सटीट्यूशन मेथड से कर लें, बहुत सारे मेथड है, तीन मेथड है एल्जेब्रिक मेथड, तो हम किसी से भी कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे बढ़िया कन्वीनियंस क्या है, Elimination method, ठीक है। तो हम इसको किससे solve करेंगे, बाय Elimination method, ठीक है। तो Elimination method में आपको बता रखा है कि या तो ए हटाओ या बी हटाओ, ठीक है, एक को एलिमिनेट करना पड़ता है। तो सरल कौन है एलिमिनेट करना, ए, ए वाला कि बी वाला? मुझे ए वाला लग रहा है, क्यों? क्योंकि इसको मैं फोर्टीन कर दूंगा सेवन से मल्टीप्लाई करके, इसको टू से मल्टीप्लाई करके फोर्टीन कर दूंगा मैं, ठीक है।
तो इसको मैं फोर्टीन कर दूंगा, क्लियर है। तो मैं देख रहा हूं कि अगर मैं बी वाला भी हटा सकता हूं, इसको एट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको सेवन से। देखिए एट सेवन जो फिफ्टी सिक्स, इसको सेवन से कर दो, सेवन एट जो फिफ्टी सिक्स, ऐसी तो होता है भाई, अदला बदली होती है ना, ताकि वो बराबर हो जाए, तभी तो एलिमिनेट होगा, ठीक है। तो मैं ए वाला कर रहा हूँ क्योंकि तब मुझे ना साइन चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी माइनस प्लस हो रखा है, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूँ कि इक्वेशन फर्स्ट को तो कर रहा हूँ मैं किससे multiply, equation first multiply by किससे, सेवन, एंड जो इक्वेशन टू है आपकी, इक्वेशन नंबर टू, इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे आप, मल्टीप्लाई बाय किससे, इक्वेशन टू को कर दो, इक्वेशन टू मल्टीप्लाई बाय टू से, टू से कर दो इसको। देखिए कैसे, इक्वेशन फर्स्ट तो सेवन से कर दो, देखिए सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन बी माइनस सेवन टू जा फोर्टीन ए, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, ठीक है। इक्वेशन नंबर थर्ड मान लो इसे अगर मानना चाह रहे हो तो, ठीक है। इसको किससे बोला, टू से, देखिए टू से बोला हुआ है, ठीक है। तो टू एट जा सिक्सटीन बी, इसको टू सेवन जा fourteen A equal to two fifteen जा कितना हो गया, थर्टी हो गया, ठीक है। इक्वेशन नंबर फोर। अब देखिए सीधा ऐड कर दो, ऐड मतलब हमको कोई भी साइन चेंज नहीं करना पड़ेगा, जैसा है वैसा कर लेंगे, ठीक है। कॉलम मेथड है, ये माइनस का प्लस का सीधा कैंसिल। फोर्टी नाइन में क्या ऐड कर देंगे हम लोग, सिक्सटीन ऐड कर देंगे, ठीक है। तो फोर्टी नाइन में सिक्सटीन ऐड कर लो, नाइन प्लस सिक्स कितना हो गया, fifteen, carry one, four plus one five और सिक्सटी फाइव बी, ठीक है। ये कट गया, इक्वल टू कितना बच गया, थर्टी और थर्टी फाइव कितना हो गया, सिक्सटी फाइव। तो देखिए बी इक्वल टू कितना आ गया आपका, sixty five upon sixty five, that is ये आपका हो गया, देखिए वन हो गया, ठीक है, क्लियर है। अब जो ये बी निकाला ना आपने वन, इसको कहाँ पुट कर देंगे, पुट ऑन इक्वेशन नंबर, कहीं भी पुट कर दो तो सरल लग रही है, तो मुझे जो सरल लग नजर आ रहा है वो आ रहा है सरल इक्वेशन नंबर टू, थोड़ा ठीक लग रहा है मुझे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आप प्लस माइनस में कंफ्यूज नहीं होंगे। यहाँ पे भी कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, जहाँ आपको पुट करना है यहाँ कर लो, यहाँ कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं इक्वेशन टू में पुट करूँगा, ठीक है। तो eight A plus seven A equal to fifteen, ये आपकी इक्वेशन नंबर टू है। मैंने किसका वैल्यू रखना है, मैंने कहा बी का, एट बी है, सॉरी, ठीक है, एट बी है ना, तो बी का वैल्यू कितना रखना है हमने कहा वन रखना है। तो एट इंटू कितना कर देंगे आप, बी का वैल्यू वन रख देंगे, plus seven A equal to कितना कर देंगे आप, फिफ्टीन कर देंगे, ठीक है। एट वन जा एट हो गया, eight plus seven A equal to fifteen. Now आगे यहाँ से ए का वैल्यू क्या निकलेगा आपका, देखिए आप ए का वैल्यू तो सेवन ए इक्वल टू हो जाएगा फिफ्टीन, और जो एट है उधर गया किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, यानी कि माइनस का, तो कितना बचा आपका बैलेंस, यहाँ पे बचा सेवन, तो ए इक्वल टू कितना हो गया seven upon seven, that is one आ गया, ठीक है। तो ए का जो वैल्यू आ गया आपका वो आ गया वन। तो अभी तो देखिए अभी ए और बी का वैल्यू आया, जबकि एक्चुअल जो हमारे पास वेरिएबल है जो क्वेश्चन में वो कौन था, एक्स वाई, तो हमें तो एक्स वाई निकालना है, तो हमें जो लेट किया था उसको लेना पड़ेगा, ठीक है, उसको लेना पड़ेगा। यानी कि अभी आपका आंसर खत्म नहीं हुआ, कई स्टूडेंट यहीं पे छोड़ देते हैं कि सर आ गया ए बी बस हो गया खत्म, नहीं ऐसे नहीं, ये करना पड़ेगा। सिंस वन अपॉन एक्स क्या था, ए था, एंड वन अपॉन वाई क्या था आपका, बी था। तो आप x equal to A, A का वैल्यू कितना निकाला हमने, वन, आप पीछे से रख सकते हैं, और बी का वैल्यू भी क्या निकाला हमने, वन रखा। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स का वैल्यू वन आ गया, वाई वन जा वाई, तो वाई का वैल्यू भी कितना आ गया, वन, ठीक है। इस तरह से आप एक्स और वाई का वैल्यू प्रॉपर निकाले तो एक्स भी वन आ गया और वाई भी कितना आ गया, वन आ गया, ठीक है। तो चलिए इसी तरह से हम अगला इसका पार्ट ले लेते हैं, अगला पार्ट, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। अगर आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और share और लाइक भी करना ना भूलें, ठीक है। तो सिक्स पार्ट उतार लेते हैं हम, six x plus three y equal to six x y, ठीक है। अगला है two x plus four y equal to five x y, ठीक है। ये हमारे पास इक्वेशन है, दो इक्वेशन, ठीक है। ये मैंने नोट कर ली, क्लियर है। इस तरह से आप इनको नोट कर लें, सिक्स पार्ट है ये, six x plus three y equal to six y, अगला है two x plus four y equal to five x y, ठीक है। तो देखिए इसमें भी प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ये है कि आपको नज़र आ रहा होगा कि सर बढ़िया लिखा हुआ है तो सर अच्छा है तो ठीक है, कैसे कि एक्स वाई लिखा हुआ है सर, एक्स वाई है, लेकिन प्रॉब्लम ये है देखिए सिक्स के साथ अगर ये नहीं होता तो मज़ा आ गया था, बिल्कुल हल्का काम हो गया था हमारे लिए। अगर ऐसा था तो ठीक था, बिल्कुल पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन बनी हुई है, लेकिन प्रॉब्लम तो ये आ गई एक्स वाई, तो इनका क्या करें भाई, इनको करने के लिए हम क्या करेंगे, इनको अपॉन में डालेंगे, इसके अपॉन में जैसे इधर ये भाई वही है, घुमाने का तरीका बदल गया, कहने का तरीका बदल गया क्वेश्चन में। जैसे गेम में होता है कि लेवल बदल रहा था, ऐसा कर दो अब ऐसा कर दो, ये एक्स वाई अगर मैं इधर कर दूँ इंटू तो इसी की तरह तो हो जाएगा। देखिए करिए फाइव एक्स वाई, देखिए seven x minus two y equal to five x y, eight x plus seven y equal to इसकी इंटू करो उधर फिफ्टीन एक्स वाई, तो वही हो गया ना, देखिए वही तो हो गया, मतलब उसी तरह की इक्वेशन बन गई। तो कहने का मतलब ये एक्स वाई आपको कहाँ डालना, बस अपॉन में डालना, मतलब जब मैं इसको सॉल्यूशन शुरू करूँगा, ठीक है, आप इनको लिख लें six x plus three y equal to six x y, ठीक है। आप इनको अगल बगल लिख दें ताकि आपकी दोनों इक्वेशन साथ साथ हो जाएं, ठीक है। फाइव एक्स वाई, आपको क्या करना है, पूरी इक्वेशन को या तो एक्स वाई से डिवाइड कर दो या इस एक्स वाई को खींच कर नीचे ले आओ, इनके नीचे ले आओ, इनके नीचे ऐसे ऐसे ले आओ एक्स वाई को, बात बराबर है, इस एक्स वाई को खींच के यहाँ ले आओ नीचे, बात वही है, इधर इंटू होगी तो वही हो जाएगा। देखिए किसकी तरह बन गया, इसकी तरह बना कि नहीं बना, एक्स वाई अपॉन में डाल दिया, देखिए क्लियर है। ऐसी इस एक्स वाई को भी इसके नीचे डाल दो, यानी कि two x plus four y upon x y. देखिए कहने के बहुत सारे तरीके, अगर एक बार आपका कंसेप्ट क्लियर है मैथ्स का तो कोई दिक्कत नहीं है कि इधर से भी कर लो, जरूर नहीं कि मैं ऐसे ही कर रहा हूँ, कोई कोई और कैलकुलेशन हो गया तो आपको ऐसे भी कहा जा सकता है कि भाई इन इक्वेशन को एक्स वाई से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, तो बात वही है, एक्स वाई इसके अपॉन में जाएगा, इसके अपॉन में जाएगा, इसके अपॉन में जाएगा, तो कैंसिल हो जाएगा, बचा सिक्स ही। तो बात एक ही है, घुमाने के तरीके हैं कि कैलकुलेशन कैसे कर सकते हैं, आप कितना हल्का ले सकते हैं कैलकुलेशन को, वो तुम पे डिपेंड है, ठीक है। तो अगला है थ्री वाई, ये देखिए क्या किया, अलग अलग डिवाइड कर दिया, जैसे पिछले क्वेश्चन में क्या था भाई, ये देखिए यही आ गया ना, सेम एज इट इज.
इधर भी आप कर लें टू एक्स के अपॉन में x y plus four y के अपॉन में एक्स वाई, आप ऐसा कर लें इक्वल टू फाइव। तो आप क्या करेंगे, एक्स एक्स कैंसिल हो गया तो क्या बचा सिक्स अपॉन वाई प्लस यहाँ वाई से वाई कैंसिल तो three upon x equal to six, ठीक है। इधर भी देखिए आप, यहाँ एक्स एक्स कर गया, क्या बचा टू अपॉन वाई प्लस यहाँ वाई से वाई क्या बचा four upon x equal to क्या बचा फाइव चल रहा भाई, ठीक है। अब देखिए सेम बन गया ना, देखिए इनकी तरह हो गया, देखिए सेम मतलब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरह हो गया, फिफ्थ पार्ट की तरह, ठीक है, जो सिक्स पार्ट है, डन है। अब बस आराम से हमारा काम काफ़ी हो गया। अब लेट करेंगे वही चीज़ कि वन अपॉन एक्स की जगह हम क्या मानेंगे ए। देखिए एक्स जैसे अपॉन में, यहाँ भी अपॉन में है, वाई यहाँ अपॉन में, यहाँ भी अपॉन में, तो जो बिहेवियर एक्स का यहाँ होगा वैसे ही यहाँ, मतलब यहाँ एक्स है तो ऐसा नहीं कि यहाँ रूट एक्स होगा, यहाँ वाई है तो ऐसा नहीं होगा कि यहाँ वाई माइनस वन हो जाए, गलत, y y x x upon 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 upon, ठीक है। तो वन अपॉन वाई की जगह आप क्या ले लें, बी ले लें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पहली क्वेश्चन आपको बता दिया कि आप समझ गए होंगे कि इनका क्या है। तो पहली क्वेश्चन क्या हो जाएगी सिक्स और वन अपॉन वाई की जगह बी प्लस अगला क्या हो जाएगा थ्री ए हो जाएगा, ठीक है, इक्वल टू सिक्स हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रही बातें। देखिए आप चाहें तो मैंने कहा इनको थ्री से भी डिवाइड कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि देखिए थ्री का टेबल थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, आप चाहें तो ऐसा कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, अगर नहीं चाह रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, ठीक है। तो देखिए थोड़ा मैं छोटा कर देता हूँ आपके लिए, ठीक है, क्या और, और मतलब इसी का है कि मैंने छोटा कर दिया, ठीक है। तो किससे, थ्री से, थ्री टू, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री एंड थ्री टू जा सिक्स, ये मानी मैंने इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। मैंने क्या किया पता ना कि डिवाइड बाई थ्री कर दिया इसको, क्यों, क्योंकि थ्री का टेबल जा रहा है भाई, देखिए थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, आप ऐसा लिख दे समझ जाएंगे, ठीक है हम लोग, ठीक है, ये आपके जो एग्जामिनर हैं या टीचर्स हैं वो समझ जाएंगे कि आपने क्या किया, ठीक है। एंड अब दूसरी क्वेश्चन आप ले लो ये वाली, देखिए टू और वन अपॉन वाई की जगह बी, समझ में आ रहा है कैसे हो रहा है, अभी जैसे बताया फोर एक्स को four into one upon x लिखेंगे ना तो कितना हो जाएगा four into one upon x यानी कि ए इक्वल टू फाइव। सर इसमें भी टू का डिवाइड चला जाएगा क्या, नहीं जाएगा, इस इनमें चला जाएगा लेकिन इसमें नहीं जाएगा। ऐसा नहीं कि सर मैं इधर इधर कर रहा हूँ, भाई इधर इधर थोड़ा ना होगा, पूरी इक्वेशन होती है, जब डिवाइड हो रहा तो पूरी इक्वेशन होगी, जब इंटू हो रही तो पूरी इक्वेशन हो रही है। ऐसे नहीं कि आप एक दो को कर दें तो गलत हो जाएगा, ठीक है, बाकी सब नाराज हो जाएंगे इस समय, इसका आप ध्यान रखें, ठीक है। तो ये बन गया आपकी इक्वेशन। अब बड़ा आसान हो गया, अब तो बड़ा आसान हो गया हमारे लिए। देखिए अब सीधा हम क्या कर देंगे, यहीं पे कोई मल्टीप्लाई नहीं, कुछ नहीं, सीधा हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। अब सब्ट्रैक्ट करने से सर क्या होगा, साइन चेंज हो जाएंगे। सब्ट्रैक्ट क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि देखिए टू बी टू बी सेम है, देखिए बना हुआ है। अब अगर मैं ऐड करूंगा तो मुझे साइन चेंज नहीं करना पड़ेगा, यानी कि ऐड हो जाएगा, जबकि मुझे इसको हटाना है। कौन सा मेथड कर रहा हूँ मैं, ठीक है, पता ना, हम कर रहे हैं बाय Elimination method, ठीक है, Elimination method से हम इसको कर रहे हैं, ठीक है, Elimination method से हम इसको सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। सब्ट्रैक्ट से क्या होगा, साइन चेंज हो जाएंगे, ये प्लस वाला माइनस का हो जाएगा, प्लस वाला माइनस का, प्लस वाला माइनस का। इससे ये होगा टू बी से टू बी कट जाएगा, तो ए में से फोर ए गया, क्या आएगा, थ्री ए आएगा, वो भी किसका, नेगेटिव का। Equal to two minus five करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का थ्री आएगा, माइनस से माइनस कट गया तो ए इक्वल टू कितना आ गया, माइनस से माइनस आप कर सकते हैं या ऐसे लिख दो minus three upon minus three, तो माइनस से माइनस कट गया, थ्री वन जा थ्री। तो देखिए ए का वैल्यू कितना आ गया, कहने का मतलब आपका ए का वैल्यू आ गया वन आ गया, ठीक है, ए का वैल्यू वन आ गया। क्लियर हो रहा है कि मैंने एक एलिमेंट कर दिया। अगर ए को हटाना चाह रहे हो, मैंने बी को हटाया, आप ए को चाहते हो तो इसको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फोर से, तब फोर फोर सेम हो जाएगा। तो क्यों करना चाह रहे हो जब सब कुछ बढ़िया हो रहा तो ठीक है। अब ए का जो वैल्यू है वन, इसको कहाँ पुट कर दो, कौन सी सरल लग रही, वन की टू, मुझे तो वन से सरल लग रही, रखने का कहीं भी रख दो, सरल वाली बात क्या है, ठीक है। देखिए जो ए इक्वल टू वन है, ए इक्वल टू वन, इसको पुट कर दो, put on equation number first में, ठीक है। तो मैं फर्स्ट इक्वेशन को नोट कर लेता हूँ पीछे से, ये आपकी two b plus a equal to two है, क्या है, two b plus two b plus a equal to two, और ए का वैल्यू क्या निकाला आपने, वन निकाला, तो यहाँ वन रख दो इक्वल टू टू, तो two b equal to two minus one कर दिया, वन उधर गया माइनस, तो कितना बचा भाई, वन ही तो बचा, तो बी का वैल्यू कितना आ गया आपका वन अपॉन टू, तो ए का वैल्यू भी आ गया आपका क्या, ए का वैल्यू आ गया आपका वन एंड बी का वैल्यू आ गया वन अपॉन टू, ठीक है। अब ध्यान रखना, अभी काम पूरा थोड़ी ना हुआ, हमें तो एक्स वाई निकालना, हमने कहीं पे माना था शुरू में, आपको पता है कि हमने क्या माना था, वन अपॉन एक्स को हमने ए माना था एंड वन अपॉन वाई को क्या माना था हमने, बी माना था, ठीक है। आप इसमें कंफ्यूज ना हो कि सर बी आ गया और ए पीछे है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप ए आगे कर लो बी पीछे कर लो, उससे कोई फर्क आपका नहीं पड़ने वाला है, इसका आप विशेष ध्यान रखें, ठीक है। मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ, क्लियर है। तो हमने यहाँ से ये वैल्यू निकाली, क्लियर है। तो देखिए ए का वैल्यू क्या निकाला आपने, one upon x equal to a का वैल्यू आया वन, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स वन जा एक्स, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया, वन आ गया, ठीक है। और अगर आप बी का वैल्यू रखें, बी का वैल्यू क्या है आपका, one upon two, cross multiply two one जा टू एंड वाई वन जा वाई, तो वाई का वैल्यू कितना आ गया टू, तो ये हो गई आपका एक्स और वाई का वैल्यू, ठीक है। तो ये दो वैल्यू हमने निकाल ली, एक्स भी निकाल लिया और वाई भी निकाल दिया, ठीक है। तो इस तरीके से इस वीडियो में आपको मैंने दो पार्ट बताए, एक फिफ्थ पार्ट और सिक्स पार्ट, ठीक है। तो आप इन दो पार्ट को बढ़िया करके बत करें, एक बार खुद भी करें पूरा, कोई दिक्कत नहीं है, तीन चार बार करें क्वेश्चन को, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ subscribe करें चैनल को और share और like करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching this video.